हलो फ्रेंड्स मैं आपका दोस्ट डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं डॉक्टर कुमार एडुकेशन क्लिनिक आप पोस्ट रॉक्टेट इन क्लिनिकल मैडेसन इन दा मैटाबोलिक साइंस और जो मेरा अपना एक्सपिरेंस है और जो क्लिनिकल डेटा हमें सजेस्ट करता है कि स्ट्रेस कोई बीमारी तो नहीं है लेकिन स्ट्रेस मोर देन हंडेड डिसीज आपके सरीर के अंदर पैदा कर सकती है और more than 100 disease का में directly और indirectly जो contribution है वो stress का है तो stress एक बहुत बड़ी समश्या है lifestyle stress आजकल लोगों को बहुत ज़्यादा परिसान करता है और stress के कारण हम देखते हैं कि इंसान का वहवार उसकी emotional health, उसकी physical health, उसकी sexual health even though उसकी sleeping quality काफी disturb होती है और उसकी इंसान को खुद भी नहीं समझाता है कि मुझे क्या हुआ है stress से जो induced problems हैं, जो stress से develop हुई conditions हैं उन सब को समझना और उनको accurately diagnose करना या उनके प्रभाब को manage करना या उसको समझना अभी भी medical science के लिए बहुत बड़ा challenge है हमारे पास कोई भी ऐसा accurate clinical instrument या data या testing available नहीं है जिससे कि हम किसी भी इंसान का stress का जो level है उसको measure कर सकें और ये समझ सकें कि stress के कारण आपको ये तकलीफ हुई है तो problem basic ये है आज कि stress है लोगों पर लेकिन लोग खुद भी उसको identify नहीं कर पाते लोग खुद भी नहीं मानते कि वो stress के अंदर है और उनके अंदर देखा जाता है कि emotional, physical, sexual और मतलब जो उनका relationship है उनका जो behavior है जो society के साथ उनका connection है उसमें एक dramatical change आता है और ये change यदि लगातार कुछ दिन तक रहे तो फिर आपको कुछ clinical, कुछ physiological, कुछ emotional बदला आप देखे जाते हैं उनको आज समझने की आवशकता है तो आज हम उन पर बात करेंगे सबसे पहले देखोई यदि आपको stress है तो आप अपने sleep की quality है उसमें एक change देखेंगे आपकी sleep की quality disturb होगी आपका sleep का duration घट जाएगा और आप बार बार मतलब बहुत जल्दी आपकी sleep disturb होगी और एक conscious एक अलग तरह का एक sleep के दोरान भी thought आपका carry करता है यानि की देखो हमारा दिल और दिमाग कभी भी सोता नहीं है rest करने का जो इनका तरीका है दिल दिमाग का वो थोड़ा सा अलग होता है तो इसका कहने का मतलब यह है कि जब हम सो जाते हैं तब भी हमारा दिल और दिमाग काम करता रहता है लेकिन stress के दौरान एक चीज़ देखी गई है कि दिल और दिमाग बहुत जादा तेजी से काम करता है और उसका frequency है जो उसका speed है वो बढ़ जाती है यानि कि हम नीद के दौरान भी किसी ना किसी thought के साथ consciously deal करते रहते हैं और सोने के बाद भी हमें बहुत ज़्यादा freshness महसूस नहीं होता आपने देखा होगा कि यदि कोई trauma है कोई emotional stress है या कोई आप depression carry कर रहे हैं या आपको कोई loss हो गया है या किसी तरह की कोई ऐसी miss happening होई है तो उसके बाद आप नीन तो लेते हैं लेकिन freshness महसूस नहीं करते यानि डेली आप जाते हैं सोते हैं उतने घंटे ही सोते हैं लेकिन एक दिन आप बहुत अच्छे से freshness होते हैं positive होते हैं energetic होते हैं लेकिन एक दूसरे दिन यह सब नहीं होता तो इसका मतलब है कि आप stress को induce कर लिया है आपने stress को आपकी body receive कर लिया है आपके जो stimuli है उस पर उसका एक effect देखा जा रहा है और उससे फिर आपकी quality of sleep and the quality of life and the quality of thought प्रभावित हो रहा है उसके बाद आता है anxiety anxiety आता है कि हमारे fear वाले thoughts बढ़ गए हैं हम बहुत ज़्यादा multiple thoughts के साथ हैं हमारे अंदर phobia बढ़ गया है और हमारे साथ कुछ miss happening ना हो जाए यह एक डर बढ़ गया है या फिर हमें एक guilt यह fear रहता है कि हमने कुछ गलत तो नहीं कर दिया है हमसे कुछ गलत तो नहीं हो गया या हमसे कुछ गलत तो नहीं हो जाएगा इस तरह की condition next level पर आपको headache यानि heaviness रहता है आप freely महसूस नहीं करते functional weakness देखी जाती है काम में मन नहीं लगता और यदि आप काम करने भी लग जाते हो तो फिर energy नहीं होती है आपके पास उसके बाद आता है कि multiple joint pain chronic pain fibromyalgia जैसी conditions हो जाती है कि pain आपको रहता है लेकिन कोई reason नहीं मिलता है menstrual pain जादा हो जाता है menstrual syndrome डवलोप हो जाता है कि महीने के दौरान आपको जादे तकलीफ होती है जादे body खिछती है आपको जादे BP low हो जाता है और आप बहुत जादा disoriented बहुत जादा pain में रहते हैं gastric problems देखे जाते हैं gas जादे बनने लग जाता है किसी को किसी को cubs होता है किसी को indization होता है और किसी को भूख प्यास काफी प्रभावित हो जाती है hair loss देखा जाता है depression देखा जाता है increased level of fear मतलब हमारा डर बढ़ जाएगा guilt बढ़ जाएगा और हम एक normal reactions में नहीं रह पाते चाहते हैं हम causes करते हैं कि हम normal communication में रहें normal argument में रहें normally react करें लेकिन वो हमसे नहीं होता हम abnormally react करते हैं inability of expressing the thoughts हम जो कहना चाहते हैं हम उसको नहीं कह पाते हम उसको express नहीं कर पाते जो हम करना चाहते हैं वो हम नहीं कर पाते बहुत poor focus हो जाता है हम किसी चीज़ को याद करने की कोशिस करते हैं याद करने की कोशिश करते हैं लेकिन वो हमसे नहीं होती है अब बात यह आते है कि ये सारे भदलाभ आज ये आप देख रहें हैं ये सब को चेंज आपके altar आता है तो फिर आखिर इसको deal करने का طریका क्या है देखो, stress को deal करने का सबसे अच्छा तरीका, trauma से बान निकलने का तरीका ये है कि सबसे पहले तो आप अपने से बात करिए ना ही तो कोई complete है, ना ही कोई perfect है, ना ही कोई खुदा है, ना ही कोई भगवान है हम सब plus minus हैं, हमसे अच्छा भी होगा, हमसे बुरा भी होगा, हमसे गलतियां भी होगी और हमसे कुछ अच्छा भी होगा तो you have to accept yourself as a normal human being, आपकी conditions different हो सकती है, आपका attitude different हो सकता है आप अपने बहुत सोचे समझे, बगर समझे, react कर दिया, ऐसा भी हो सकता है because देखो, इनसान एक normal machine की तरह है, जो condition से, emotion से, trauma से, fear से, x, y, z चीजों से बहुत ज़्यादा पिरभावित होता है और वो उस पिरभाव के कारण कई बारी हम stress में होते हैं, कई बारी हम अच्छा करते हैं, कई बारी हम बुरा करते हैं अब मैं दूसरे level पर आता हूँ, stress से बचने का एक basic अच्छा तरीका यही है, कि यदि आपका nature में या God में believe है, तो आप यह मान के अपनी जिंदगी जीए, कि जिस इनसान ने, जिस nature ने आपको पैदा किया है, वो आपको protect भी करेगा, वो आपके लिए सारी चीज़ें महि अब दूसरी बात पर मैं आता हूँ, देखो nature ने या God ने हमें बहुत जादा एकस बाई जैड या protection के साथ नहीं भीजा है, हम सब naked आए हैं इस दुनिया में, हम सब empty brain के साथ आए हैं, हम सब without जाद धरम के आए हैं, religion, इस दुनिया में आके ही हम एकस बाई जैड होते हैं मलग कोई doctor होगा, कोई engineer होगा, कोई artist होगा, कोई editor होगा, कोई graphic designer होगा, यानि यहाँ पे ही इधर इस दुनिया में आके हम सब ने अपना एक designation पाया है, हम सब इधर ही आके हिंदू-Muslim सिक्किसाई बने हैं, हम सब इधर आके ही सब caste यानि जातियों में divide होएं, तो इधर ह सब कुछ हुआ है, nature ने, God ने हमें एक खाली दिमाग के साथ यहाँ पे भेजा है, और एक इंसान के रूप में हमें यहाँ पे भेजा है, तो सबसे पहले अपनी ego से बहार निकलिए, अपनी guilt से बहार निकलिए, अपने fear से बहार निकलिए, अपने आपको एक normal इंसान मानि करिए और टाइम बहुत बड़ा हीलर होता है दीरे दीरे टाइम गुजरेगा वो चीजें खतम हो जाएंगी तीसरा है कि आप पॉजिटिव एंगिंजमेंट तलासिए कुछ नई किताबें पढ़िए नया कोई कोर्स करिए म्यूजिक थोड़ा सा सुनिए या म्यूजिक खुद से गाईए या डांस करिए या फिर कोई आउटडोर गेम खेलिए नई किताबें पढ़िए और डेली वेज़े एक्सराइज करिए पॉजिटिव रहिए थैंक्सफुल रहिए नेचर के पिटती गॉड के पिटती तो कु लोगों के साथ involve होने की कोशिस करिए लोगों से बात करिए तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपका stress मैनेज हो गया है लेकिन फिर भी यदि कोई आपको problem रहती है तो फिर counselling की जा सकती है और आपके stress के पीछे कोई और underline cause जड़ा हुआ है तो उसको discuss किया जा सकता है उ with the help of counselling and the discussion and the positive motivation. Thank you very much and take care yourself.